Hey friends, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ roll samosa की recipe. बहुत ही सिंपल है इसको बनाना और उतना ही यमी है। और समोसे को बस आप ये समझ लीजिए एक नया शेप दिया है हमने। तो चलिए ये आपको कट करके दिखाया है मैंने, अंदर से भी बहुत अच्छा है। तो इसको बनाने के लिए हमें कुछ स्टेप्स फॉलो करने हैं। तो सबसे पहले हम डो बना लेते हैं समोसे का। तो उसके लिए मैंने वन कप मैदा लिया है। उसके साथ ही मैं इसमें oats flour डाल रही हूँ। ओट्स के साथ मैदे का टेक्सचर बहुत ही अच्छा आता है, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। सॉल्ट डाला, कैरम शीट्स डाले यानी अजवाइन, और दो चम्मच मैं इसमें घी का यूज़ कर रही हूँ इसको मोइन देने के लिए, ताकि जो हमारे समोसे हैं ना वो खस्ता और कुरकुरे दोनों हो। और बस जो हमारी मोइन की कंसिस्टेंसी है वो ऐसी होनी चाहिए। मोइन डालने के बाद डो मुट्ठी बंद जो होता है, बस यही मोइन हमें चाहिए समोसे के लिए भी। अब मैंने लिया ल्यूक वार्म वाटर, उसके साथ मैं इसका डो प्रिपेयर कर रही हूँ। नॉर्मल वाटर नहीं लेना है, हल्का लुक वार्म लेना है, गुनगुना पानी। और डो एकदम सख्त लगाना है हमें, लूज़ वाला डो या सॉफ्ट वाला डो नहीं लगाना है। और इसको हम 20 मिनट्स के लिए डो लगा के इसको कवर करके रख देते हैं। ये थोड़ा रेस्ट कर ले तो ये बहुत ही अच्छा हो जाएगा हमारा डो प्रिपेयर समोसे के लिए। और अब हम स्टेप टू में क्या करते हैं, हम बना लेते हैं जो स्टफिंग यानी जो पोटैटो मसाला बनाएंगे, आलू का मसाला वो। तो उसके लिए मैंने आलू बॉईल करके रख रखे हैं और दो चम्मच मैंने कैश्यू और किशमिश को सोक करके रखा आधे घंटे पहले। बस एक पैन में लिया मैंने टू टेबल स्पून ऑयल, उसमें थोड़ी सी चॉप करके ग्रीन चिली डाली है और जो बॉईल किए हुए पोटैटो थे वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं। अब मैं थोड़ी सी इसमें टर्मरिक पाउडर डाल रही हूँ, उसके साथ ही मैं इसमें चाट मसाला भी डाल रही हूँ। और ये जो चॉप की नहीं सॉक किए हुए हमारे किशमिश थे ना, काजू और किशमिश, वो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। और अब मैं इसमें डालने वाली हूँ नमक, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए नमक। और उसके साथ ही मैंने one teaspoon red chilli powder डाला इसमें। और उसके बाद में मैं अब इसमें ऐड कर रही हूँ ड्राई मैंगो पाउडर यानी आमचूर पाउडर। और उसके साथ ही मैं अब इसमें और डाल रही हूँ शक्कर। मैंने आधा चम्मच शक्कर डाली है जो हमारे इसके टेस्ट को बैलेंस करेगा। samosa का जो फ्लेवर होता है हल्का सा मीठा होता है, इसके लिए अब मैं इनको सबको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। आप भी मिक्स करते वक्त इनको मैश भी करते रहिए हमारे पोटैटो के जो स्लाइसेस है, पीसेस है उनको। और अब मैं इसमें डाल देती हूँ थोड़ा सा चॉप किया हुआ धनिया और उसके साथ ही मैं इसमें सूखा हुआ पुदीना डाल रही हूँ जिसको मैंने हल्का सा क्रश कर लिया है। और अब उसमें लास्ट में ऐड कर देती हूँ गरम मसाला और उसके बाद में फ्लेम कर देते हैं बंद और इसको अच्छे से हिला हिला लेते हैं और मैश करके इस तरह से मसाला प्रिपेयर कर लेते हैं और ठंडा होने के लिए रख दिया है। अब हम मैदा पेस्ट तैयार कर लेते हैं। वो उसके लिए मैंने टू टेबलस्पून मैदा लिया है, उसमें अराउंड वन टेबलस्पून वाटर डाल के मैं इसका एक पेस्ट जैसा फॉर्म बना लेती हूँ। और ये हम बना रहे हैं वो भी मैं आपको बताऊंगी किस लिए बना रहे हैं। इससे हम हमारे जो समोसे हैं उनको पूरा सिक्योर करेंगे कि वो ये देखिए पेस्ट की कंसिस्टेंसी इस तरह है। ये बना रहे हैं समोसों को सिक्योर करने के लिए ताकि जब हम फ्राई करें तो उसके एजेस से उसका जो स्टफिंग है वो निकल के हमारे ऑयल में नहीं आए। और ये हमारा जो डो है वो रेडी हो गया है, तकरीबन ट्वेंटी मिनट्स हो गए हैं। तब तक हमने मसाला प्रिपेयर कर लिया था। मसाला भी ठंडा हो गया और डो भी रेडी है। तो अब मैंने एक बहुत थोड़ा बड़ा साइज़ का बॉल लिया है, उसको मैं रोल कर रही हूँ। इस तरह से आप भी इसको अपने प्लेटफॉर्म पे मतलब रोल कर लीजिए या सिलिकॉन मैट वगैरह लगा के। तो ये देखिए मैंने रोल कर लिया है, कुछ बड़ी साइज़ में हमें रोल करना है। तो ये देखिए इसकी थिकनेस भी मैं आपको दिखा रही हूँ, ना पतला है और ना ही ज़्यादा मोटा इसका थिकनेस है। और बस इस तरह से नाइफ़ ले लीजिए और इस तरह से कट लगा लीजिए उसको सेंटर से। जिस तरह से हम पिज़्ज़ा कट करते हैं बिल्कुल उसी तरह से इसके पीसेस करने हैं। और बस अब क्या करना है, जो हमने पेस्ट बनाया है मैदा पेस्ट, उसको इस तरह से हम स्प्रेड कर रहे हैं इसके सेंटर में, ताकि जब हम रोल करेंगे समोसे तो वो अच्छे से सिक्योर हो जाए, पैक हो जाए। अब मैंने जो प्रिपेयर किया था पोटैटो मसाला, जो स्टफिंग तैयार की थी हम लोगों ने, वो हो गई है अब ठंडी। ठंडी होने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ समोसे के, इस तरह से रोल कर रही हूँ इसको, roll samosa बना रहे हैं तो। तो बस बहुत ही सिंपल है ना। इस तरह से बस इसको सिक्योर कर देंगे कॉर्नर्स को इस जो पेस्ट बनाया उससे, ताकि हमारा जो मसाला है फ्राई करते वक्त बाहर ना आए ऑयल में। और इसको रख देंगे। एक और तरीके से हम इन रोल को प्रिपेयर कर सकते हैं, उसके लिए भी सेम आपको करना है, मसाला स्टफ़ करना है, इसको रोल करना है और ये इस तरह से लेके इसके जो एजेस हमको बाहर दिख रहे हैं उनको हम नाइफ़ की हेल्प से कट कर देंगे, तो ये इवन शेप में हो जाएगा पूरा रेक्टेंगल। तो बस इसको भी इस तरह से हम सिक्योर कर देंगे। बहुत इजी है ये समोसे बनाना, ना हमें प्रॉपर वैसे जो ट्रेडिशनल समोसे होते हैं वो शेप देने की टेंशन नहीं है, वो बहुत टफ होता है शेप देना, ये बहुत ही सिंपल है ना। तो ये सारे मैंने रेडी कर लिए समोसे रोल। अब मैं इसमें डाल रही हूँ ऑयल में, और ऑयल हमारा जो है वो लुक वार्म होना चाहिए, एकदम गर्म नहीं होना चाहिए, नहीं तो हमारे समोसे पे जो है बबल्स आ जाएंगे, वो हमें नहीं चाहिए होते हैं। तो बस, और जो फ्लेम है समोसों को फ्राई करते वक्त लो फ्लेम रखनी है ताकि वो अंदर से भी प्रॉपरली कुक हो जाए, जो हमने इसको रोल किया है, हमारा डो है वो। तो इस तरह से बस लो फ्लेम पे कुक करते रहिए। और जब फ्लेम हमें हाई तब करनी है जब हमारे समोसे हल्के गोल्डन कलर के हो जाएंगे ना, तब हम फ्लेम को हाई कर लेंगे। उससे क्या होगा, हमारे समोसे अंदर से भी अच्छे से कुक हो जाएंगे और बाहर से भी अच्छे से कुक हो जाएंगे। तो ये हमारे समोसे रेडी।